Welcome to my channel. आज हम चैप्टर टू देखेंगे क्लास एट का, जिसका टाइटल है land, soil, water, natural vegetation and wildlife resources. तो आज हम इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो आज का आउटलाइन में हम देखेंगे लैंड, लैंड का क्या यूज़ होता है, लैंड को हम कैसे मतलब गंदी तरीके से यूज़ कर रहे हैं तो इसकी वजह से उसको कंजर्व कैसे करना है। सॉइल के बारे में पढ़ेंगे, सॉइल कैसे बनता है, फैक्टर्स क्या होते हैं, वो डिग्रेड क्यों हो रहा है, उसको कंजर्व करने की क्या नीड पड़ गई है। ऐसे ही वाटर के बारे में पढ़ेंगे, वाटर की अवेलेबिलिटी में क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, उसको कैसे कंजर्व करा जाएगा। ऐसी नेचुरल वेजिटेशन के बारे में पढ़ेंगे, उसको वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट हुई हुई है ऑल ओवर द वर्ल्ड और कैसे उसको कंजर्व करना है, क्योंकि हम लोगों ने इतना ज़्यादा रेकलेस यूज़ कर लिया है हर चीज़ का, तो इसलिए कंजर्व करने की नीड आ गई है। अब सबसे पहले पढ़ेंगे हम लैंड के बारे में। अब हमने पढ़ा था कि सेवेंटी परसेंट तो हमारे पास वाटर है, तो थर्टी परसेंट लैंड है। तो थर्टी परसेंट जो लैंड है वो मतलब टोटल है, उसमें ऐसा है उसमें से कुछ ही परसेंटेज में मतलब आप रह सकते हो। ऐसा नहीं है कि सारा थर्टी का थर्टी परसेंट हैबिटेबल है। थर्टी परसेंट में से भी ऐसा है कि नाइन्टी परसेंट जो वर्ल्ड पॉपुलेशन है वो थर्टी परसेंट ही लैंड पे रहती है। मतलब अगर ये हंड्रेड परसेंट में से थर्टी परसेंट में नाइन्टी परसेंट पॉपुलेशन रह रही है और जो सेवेंटी परसेंट लैंड है उस पर ही टेन परसेंट पॉपुलेशन रह रही है, क्योंकि या तो उस पर बहुत ज़्यादा दूर दूर रह रही है या फिर मतलब रह ही नहीं रही है। मतलब जो सेवेंटी परसेंट लैंड बच रहा है उसमें सिर्फ दस परसेंट पॉपुलेशन रह रही है। तो, तो आप सोच लो कि थर्टी परसेंट पे नाइन्टी परसेंट पॉपुलेशन रह रही है, तो जो सेवेंटी परसेंट में पॉपुलेशन रह रही होगी वो कितनी कम होगी। तो ये अनइवन डिस्ट्रीब्यूशन इसलिए है क्योंकि पॉपुलेशन का बहुत ज़्यादा डिफरेंस है और साथ ही जो वहाँ की टोपोग्राफी है कि मतलब कहीं पे बहुत ज़्यादा रग टोपोग्राफी है, कहीं पे स्टीप स्लोप्स हैं, माउंटेन्स हैं और कहीं इतना लो लाइंग एरियाज है कि वहाँ पे पानी भर जाता है, कहीं डेजर्ट है, कहीं थिक फॉरेस्ट है। इसकी वजह से पॉपुलेशन अलग अलग है। मतलब जहाँ प्लेन्स हैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेंस पॉपुलेशन मिलेगी क्योंकि वहाँ पे एग्रीकल्चर बहुत अच्छा हो जाता है, हमने पहले भी पढ़ा था ये। तो जो हमारा मतलब पॉपुलेशन का डिस्ट्रीब्यूशन है वो डिपेंड करता है कि कहाँ की कैसी टोपोग्राफी है, कहाँ का क्लाइमेट कैसा है, वहाँ का लैंड कैसा है, उसी के ऊपर डिपेंड करता है। अब प्लेन्स में हमारा बहुत ज़्यादा अच्छा एग्रीकल्चर और ये सब हो हो जाता है, तो इसलिए वहाँ पे बहुत ज़्यादा डेंस पॉपुलेशन मिलेगी। गंगा प्लेन्स के अराउंड यूपी बिहार में इसलिए बहुत ज़्यादा डेंस पॉपुलेशन मिलती है क्योंकि वहाँ पे बहुत अच्छा मतलब आपको अच्छे से रहने को मिल जाता है। लेकिन माउंटेन्स पे आप जाओगे तो बहुत कम पॉपुलेशन मिलती है। तो यही है कि जो हमारी पॉपुलेशन है मतलब नाइन्टी परसेंट पॉपुलेशन हमारा थर्टी परसेंट लैंड पे रहता है और वो थर्टी परसेंट भी ऑल ओवर वर्ल्ड के थर्टी परसेंट लैंड का जो हंड्रेड परसेंट है उसमें से थर्टी परसेंट पे रह रहा है, सोचो।
अब लैंड का क्या यूज़ है? लैंड का डिफरेंट यूज़ है। हम एग्रीकल्चर में यूज़ करते हैं, माइनिंग में यूज़ करते हैं, घर बनाते हैं, रोड बनाते हैं, इंडस्ट्रीज़ बनाते हैं। तो इन सब के यूज़ को हम लैंड का यूज़ बोलते हैं। अब ये लैंड का यूज़ ना कुछ फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, जैसे वहाँ का सॉइल कैसा है, क्लाइमेट कैसा है, मिनरल्स हैं कि नहीं है, वाटर अवेलेबल है या नहीं है, पॉपुलेशन कैसी है वहाँ की, टेक्नोलॉजी भी बहुत ज़्यादा डिपेंड करती है कि हम लैंड का कैसे यूज़ करें। अब लैंड ना दो तरीके के होते हैं, एक होता है प्राइवेट, प्राइवेटली ओन्ड, मतलब कि ये जो है एक इंडिविजुअल के बाद एक इंडिविजुअल ओन कर रहा है, ये ऐसा नहीं है कि आप उस पर अपना हक जमा सकती हो। और एक होता है कम्युनिटी लैंड, तो ये कि कम्युनिटी के एक पूरी कम्युनिटी मिलकर इसको ओन करती है, तो ये कॉमन यूज़ के लिए यूज़ करते हैं। फिर जैसे कि फ्रूट्स उगाने के लिए, फॉडर के लिए, नट्स उगाने के लिए, तो ये कॉमन प्रॉपर्टी हो गई। और प्राइवेट लैंड हो गया जो खुद का हो गया, जैसे आपने अपना घर बना रखा है वो आपने अपने खुद के प्राइवेट लैंड पे बना रखा है, वहाँ पे कोई और बंदा आकर आपका क्लेम नहीं ले सकता है कि यहाँ पे हम अपना चीज़ें करेंगे या यहाँ पे हम अपनी बाइक खड़ी करेंगे या हमने प्लांट लगाएंगे, वो नहीं कर सकते क्योंकि वो आपका प्राइवेट ओन है, आपने खुद ओन कर रखा है। लेकिन कम्युनिटी वाले में आप लोग जिन जिन जो जो कम्युनिटी ने ओन कर रखा है वो अपना क्लेम कर सकते हैं कि हाँ यहाँ पे मैं ही प्लांट लगाऊंगा या यहाँ पे मैं ही ट्री लगाऊंगा या यहीं यहाँ पे मैं ही पार्क करूँगा, तो वो हो गया कम्युनिटी ओन। अब पी जो लोग हैं उनकी एवर ग्रोइंग डिमांड्स हैं, इतनी ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़े जा रही है, तो फिर जब एवर ग्रोइंग डिमांड्स होंगी तो फिर उसके लिए लोगों को लैंड को एक्सप्लॉइट तो करना पड़ेगा, वहाँ बहुत ज़्यादा प्लांटेशन भी करनी पड़ेगी, एग्रीकल्चर करना पड़ेगा, तो इसलिए क्वालिटी जो है लैंड का वो डिग्रेड होता जा रहा है। और हर जगह ऐसा नहीं है कि हर जगह की क्वालिटी डिग्रेड हो रही है, ये डिपेंड कर रहा है। अब यहाँ पे क्या है कि आप लोग देखोगे कि लोग ट्रीज़ काट रहे हैं कि हमें वहाँ पे एग्रीकल्चर करना है या फिर हमें वहाँ पे बिल्डिंग बनानी है या फिर कॉम्प्लेक्स बनाने हैं, तो रूरल एरियाज़ में क्या हो रहा है वो एग्रीकल्चर में यूज़ कर रहे हैं, अर्बन एरियाज़ में बिल्डिंग बना रहे हैं। आजकल इतनी स्काई हाई बिल्डिंग्स बनने लगी हैं, नोएडा साइड आप जाके देखो या दिल्ली साइड इतनी स्काई हाई बिल्डिंग्स हो गई हैं, वो सब इंक्रोच कर कर के ही तो बन रही है। वहाँ पे पहले ऐसा नहीं था, पहले हर जगह ग्रीनरी होती थी, अब क्या हो रहा है इतनी ज़्यादा बिल्डिंग्स बनी जा रही हैं। रूरल एरियाज़ में आप जाके देखो आपको फॉरेस्ट वगैरह बहुत कम दिखेंगे, आपको मोस्टली एग्रीकल्चर देख, देख देखने को मिलेगा, क्योंकि इतना ज़्यादा पॉपुलेशन बढ़ता जा रहा है तो लैंड यूज़ का पैटर्न तो चेंज होगा ही। अब जो लैंड यूज़ का पैटर्न चेंज हो रहा है वो भी इसलिए हो रहा है क्योंकि हमारी सोसाइटी में कल्चरल चेंजेस हो रहे हैं, जिसकी वजह से लैंड डिग्रेडेशन देखने को मिलेगा, लैंड स्लाइड्स देखने को मिलेंगी, सॉइल इरोड होता जा रहा है, डेजर्टिफिकेशन होती जा रही है। डेजर्टिफिकेशन क्या होता है कि सपोज ये यहाँ पे एरेबल लैंड है, एरेबल इतना ज़्यादा यहाँ पे हमने इसको एक्सप्लॉइट कर लिया कि वो वहाँ पे अब आप क्रॉप नहीं उगा सकते क्योंकि सॉइल में फर्टिलिटी ख़त्म हो गई। साथ ही साथ आपने और एक और डेजर्टिफिकेशन का मतलब एक और चीज़ भी होता है कि जैसे आपने पहले बहुत सारे ट्रीज़ लगा रखे थे, अब आपके वो ट्रीज़ कट गए हैं तो जो आपका जो लैंड है वो बेयर हो गया है मतलब वो उसके ऊपर कोई भी क्रॉप नहीं उगी हुई है तो जब हवा चलेगी तो ये सारा जो ऊपर का सॉइल है वो बह जाता है तो यहाँ पे सिर्फ एक लैंड बच जाता है, जिसको हम बोलते हैं मतलब डेजर्टिफिकेशन क्या होता है, डेजर्ट क्या होता है, डेजर्ट में क्या आपको सैंड सैंड देखने को मिलेगा, आप उस पर कुछ उगा नहीं सकते, तो वो लैंड की भी वही हालत हो जाती है कि ऊपर का फर्टाइल soil तो वो हट जाता है तो वो बैरन लैंड बन जाता है, वहाँ पे आप कुछ उगा नहीं सकते, वो आपका कोई यूज़ का नहीं बचता, तो उसको डेजर्टिफिकेशन बोलते हैं। तो जिसकी ये सब हो रहा है, लैंड यूज़ का पैटर्न ख़राब हो रहा है, एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ बढ़ रही है, कंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज़ बढ़ रही है, जिसकी वजह से हमें ज़रूरत पड़ रही है कि अभी हमें लैंड को कंजर्व करना है। अब यहाँ यहाँ पे देखो ये फर्स्ट इमेज है, फर्स्ट इमेज में क्या है, यहाँ पे फार्मिंग करने के लिए बंदा जा रहा है, ये अपने पेट्स को घुमा रहा है और यहाँ पे हट बनी हुई है। अब ये देखो यहाँ पे अभी भी क्रॉप्स तो उग रही हैं, लेकिन अब क्या पहले पहले अपने एनिमल्स को यूज़ कर रहे हैं, अब यहाँ पे ट्रैक्टर को यूज़ कर रहे हैं। घर का शेप चेंज हो गया है, कच्चे हाउस से पक्के हाउस बन गए हैं। उसके बाद देखो और डेवलपमेंट हो गया, अब यहाँ पे कार्स चलने लगी हैं, घर और डेवलप हो गए हैं, अब यहाँ पे कार चल रही है, बस चल रही है और फार्मिंग कम हो गई है। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे तो उसको प्ले ग्राउंड ही बना दिया है और इतनी हाई स्काई हाई बिल्डिंग्स दिखा रखी है। तो ये सब रियलिटी में हो रहा है, आपको भी देखने को मिल जाएगा अपने आसपास कि पहले कैसा होता था और अब कैसा है। तो ये आपका ये था कि मतलब विद टाइम कैसे कैसे लैंड यूज़ में चेंज आता जा रहा है। अब कंजर्व करना है हमारे कंजर्वेशन ऑफ Land रिसोर्स। अब मैंने बताया था पॉपुलेशन बढ़ रही है, पॉपुलेशन बढ़ रही है तो फिर डिमांड भी बढ़ेगी, फिर जब डिमांड बढ़ेगी तो जो फॉरेस्ट कवर होगा उसको हमें एग्रीकल्चर में बनाना पड़ेगा, लोगों को खाने के लिए तो चाहिए, और साथ में ही लोगों को अपने जब खाने को चाहिए, साथ में लोगों को टिम्बर चाहिए, फर्नीचर वगैरह के लिए, तो सारे यूजेस बढ़ जाते हैं। एक इंसान को जो जो चाहिए वो सारे यूजेस बढ़ जाते हैं, जिसकी वजह से वहाँ पे लैंड डिग्रेडेशन स्टार्ट हो गया है। तो इस अब हमें कंजर्व करना पड़ेगा, लेकिन अगर हम फ्यूचर के बारे में सोचें कि फ्यूचर जनरेशन का कैसे होगा, तो उसके लिए हमें कंजर्वेशन पे ध्यान देना पड़ेगा। उसके लिए हम अफॉरेस्टेशन कर सकते हैं, मतलब और पेड़ लगा सकते हैं, केमिकल फर्टिलाइज़र्स को कम यूज़ कर सकते हैं ताकि हमारी जो soil में फर्टिलिटी है वो मेंटेन रहे, ओवर ग्रेजिंग ना कराएँ हम अपने एनिमल से, और हम लैंड रिक्लेम करें। मतलब जो लैंड रिक्लेमेशन क्या होता है, लैंड रिक्लेमेशन होता है कि जब हम अपना जो जैसे ओशियंस में लैंड होता है वो, या सीज़ में या पॉन्ड्स में, तो हम उसको रिक्लेम कर लें, मतलब वहाँ पे हम उसको पानी को साइड करके अपना वहाँ पे एक कॉन्टिनेंट में ही ऐड कर लें, मतलब एक नया लैंड क्रिएट कर लें, उसको हम लैंड रिक्लेमेशन कहते हैं। तो इन सबको करके हम अपने Land रिसोर्स को बचा सकते हैं। हमें ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाने चाहिए, हमें अपनी नीड्स को लिमिट करना चाहिए। मेन चीज़ तो यही हो गई है, पॉपुलेशन को कंट्रोल करना चाहिए ताकि हम अपने लैंड को कंजर्व कर सकें। नेक्स्ट है सॉइल। अब सॉइल क्या होता है? सॉइल होता है जैसे <clears throat> ये हमारा लैंड है, इस पे प्लांट्स उग रहे हैं, तो ये जो ये ऊपर की थिन लेयर होती है ना, इस, इसको, इसमें ग्रेनी सब्सटेंसेस होते हैं, इसको हम सॉइल बोलते हैं। अब जो मतलब हमारी डिफरेंट लैंड फॉर्म्स हमने पहले भी पढ़ी थी, वो डिटरमाइन करते हैं कि हमारा सॉइल कैसा है। अब आपको हमारे गंगा प्लेन्स के अराउंड मिल जाएगा एलुवियल सॉइल, एलुवियल। और अगर आप इधर राजस्थान जाओगे वहाँ पे इतना ड्राई डेजर्ट वगैरह देखने को मिलेगा, तो वहाँ पे आपको येलो सॉइल देखने को मिलता है, येलो सॉइल। तो वहाँ के सॉइल में बिल्कुल भी फर्टिलिटी नहीं होती, वहाँ का सॉइल बहुत ज़्यादा ड्राई होता है। एलुवियल सॉइल बहुत अच्छा होता है, यहाँ पे बहुत अच्छा ऑर्गेनिक मैटर मिनरल्स वगैरह मिलेंगे, वेदर्ड रॉक्स मिलते हैं इसके अंदर। तो मतलब सॉइल जो डिपेंड करता है वो वहाँ के क्लाइमेट पे भी डिपेंड करता है, वहाँ की टोपोग्राफी पे भी डिपेंड करता है। लेकिन अब जो सॉइल है वो बनता कैसे है? सॉइल बनता है कि जब हमारा जो अर्थ में रॉक्स होते हैं वो बहुत टाइम तक वेदर हो जाते हैं। वेदर, वेदरिंग हमने पढ़ा था ना, वेदरिंग, वेदरिंग मतलब ब्रेक डाउन ऑफ या फिर ब्रेक डाउन या फिर डिके ऑफ रॉक्स, कि रॉक्स मतलब बहुत ज़्यादा ब्रेक डाउन हो गए हैं, और वो ब्रेक डाउन और डिके किस चीज़ से होता है? टेम्परेचर चेंज से होता है कि कभी ठंडा हो रहा है कभी गर्म हो रहा है, फ्रॉस्ट के एक्शन से भी होता है, प्लांट्स की वजह से भी होता है, एनिमल्स की वजह से भी होता है, ह्यूमंस की वजह से भी होता है। तो ये सब वेदरिंग के वो हैं कि मतलब वेदरिंग किस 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 मतलब मीडियम, कौन सा मीडियम वेदरिंग कराता है, तो टेम्परेचर चेंज, फ्रॉस्ट का एक्शन, प्लांट्स, एनिमल्स, ये सब वेदरिंग को प्रमोट करते हैं, स्टिमुलेट करते हैं और ज़्यादा कि वेदरिंग हो। तो जब हमारा सॉइल अच्छा होगा तो वहाँ पे राइट मिक्स ऑफ मिनरल्स होंगे, मतलब फर्टाइल सॉइल के लिए वहाँ पे अच्छे मिनरल्स होंगे, तो फिर वो अच्छा फर्टाइल सॉइल होएगा, और जब फर्टाइल सॉइल होएगा तो अच्छी ग्रोथ होएगी प्लांट की। ये जो हमारा सॉइल का वो है कंपोजिशन, यहाँ पे क्या होता है, नीचे सबसे पहले पेरेंट रॉक होता है, फिर धीरे धीरे ये वाला जो रॉक है ये वेदर हो जाएगा, तो ये वेदर्ड रॉक मटेरियल हो गया, ये सॉइल हो गया। लेकिन ये सब सॉइल होता है, इसके अंदर सैंड, सिल्ट और क्ले देखने को मिलती है, और ये टॉप सॉइल होता है, इसके अंदर ह्यूमस होती है। टॉप सॉइल सबसे ज़्यादा फर्टाइल होना चाहिए फॉर अच्छी ग्रोथ ऑफ द प्लांट. अब फैक्टर्स क्या, बहुत सारे फैक्टर्स हैं सॉइल फॉर्मेशन के, जैसे कि नेचर क्या है पेरेंट रॉक का, क्लाइमेटिक फैक्टर्स होते हैं, टोपोग्राफी होती है, ऑर्गेनिक मटेरियल का भी रोल होता है, और साथ ही में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि कितना टाइम लगा है सॉइल की फॉर्मेशन में।
अगर ज़्यादा टाइम लगा है तो बहुत अच्छा सॉइल होएगा, अगर कम टाइम लगा है तो कम अच्छा सॉइल होता है। अब ये देखो फैक्टर्स जो हैं, पेरेंट रॉक, पेरेंट रॉक क्या करता है, सॉइल का कलर बताता है, वह उसका टेक्सचर बताता है, केमिकल प्रॉपर्टीज पता चलती हैं, मिनरल पता चलता है, कंटेंट पता चलता है, परमीबिलिटी पता चलती है। परमीएबिलिटी मतलब क्या होता है कि पानी अंदर आ रहा है कि नहीं आ रहा है, मतलब रॉक्स के अंदर पानी पर, परमिएट होगा कि नहीं होगा। अगर वो कर रहा है, पानी अंदर जा रहा है तो वो अच्छी बात है, अगर नहीं जा रहा है तो ऊपर वाटर लॉगिंग हो जाती है। फिर क्लाइमेट से temperature, rainfall, rate of weathering, humus formation, ये सब पता होता है। टाइम से thickness of the soil profile पता चलती है। और ये फ्लोरा फौना और माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो ह्यूमस फॉर्मेशन का रेट अफेक्ट करते हैं कि मतलब कितनी देर जल्दी होगा या लेट होगा, कि अगर ज़्यादा फ्लोरा फौना और माइक्रो ऑर्गेनिज्म है तो जल्दी ह्यूमस फॉर्मेशन होगा, कम है तो धीरे धीरे होगा। और जो हमारा रिलीफ है वो ऑल्टीट्यूड, स्लोप और एक्यूमुलेशन ऑफ सॉइल का डिटरमाइन करते हैं। मतलब कि अगर आप स्लोपी रीजन पे हैं, माउंटेन्स में हैं, तो वहाँ पे सॉइल कम एक्यूमुलेट होगा, कम इकट्ठा होगा, लेकिन आप प्लेन्स में हैं तो वहाँ पे ज़्यादा इकट्ठा होगा। अब सॉइल भी डिग्रेड हो रहा है, ये क्यों डिग्रेड हो रहा है? क्योंकि वही मेन पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। अब जब पॉपुलेशन बढ़ रही है तो फिर वो वहाँ पे बहुत ज़्यादा ओवर मतलब डिफॉरेस्टेशन करेंगे, उनको टिम्बर चाहिए होगा बहुत ज़्यादा, प्ला अपने एनिमल्स से ओवर ग्रेज कराएंगे, केमिकल फर्टिलाइजर्स यूज़ करेंगे ताकि जल्दी जल्दी क्रॉप्स उगे। जब जल्दी जल्दी क्रॉप्स उगेगी तभी तो इतनी सारी पॉपुलेशन को हम लोग खाना दे पाएंगे। या फिर फार्मर्स सोचते हैं कि हम ज़्यादा क्रॉपिंग सीज़न कर सकते हैं तो ज़्यादा अर्निंग हो सकती है। लैंडस्लाइड्स होने लगे हैं, फ्लड्स आने लगे हैं, जिसकी वजह से हमारे सॉइल को कंजर्व करने की नीड पड़ गई है। तो कुछ मेथड्स हैं सॉइल कंजर्वेशन के, जिसमें कि पहला है मल्चिंग। मल्चिंग में क्या होता है, जैसे ये देखो ये आपके ना प्लांट्स उग रहे हैं, तो जो ये ये भी एक प्लांट्स की रो है, ये भी एक प्लांट्स की रो है, तो जो ये बीच में स्पेस होता है ना, इसमें ये भूसा भर देते हैं। भूसा मतलब बोले तो स्ट्रॉ बोलते हैं इसको इंग्लिश में, वैसे बोलते हैं भूसा भर देते हैं, ताकि कि जो जो हमारा जो सॉइल का मॉइस्चर है ना वो वहीं पर बना रहे, वो हवा में मतलब इवेपोरेट ना हो जाए सॉइल का मॉइस्चर, ताकि जब सॉइल का मॉइस्चर यहीं पे बना रहेगा तो प्लांट में मतलब सॉइल सॉइल की फर्टिलिटी मेंटेन रहेगी, तो प्लांट अच्छे से ग्रो हो पाएगा। दूसरा होता है कॉन्टूर बैरियर्स। कॉन्टूर क्या होता है, आउटलाइन, मतलब कि यहाँ पे क्या करते हैं, जैसे ये प्लांट्स उग रहे हैं तो इसकी आउटलाइन बना देते हैं। तो जब ये आउटलाइन बनाते हैं तो स्टोन्स, ग्रास और आ, मतलब स्टोन्स, ग्रास और सॉइल को यूज़ करके इनकी आउटलाइन बना देते हैं, और आउटलाइन के जस्ट बराबर में ट्रेंच बना देते हैं। ये ये जो ये है ना, ये ट्रेंच, ट्रेंच मतलब गड्ढा टाइप, गड्ढा टाइप जो होता है, तो जब ये ट्रेंच बन जाती है तो जो वाटर है वो नीचे स्लोप पे गिरता नहीं है, यहीं पे कलेक्ट हो जाता है। तो इसकी इसकी वजह से सॉइल इरोजन नहीं होता, सॉइल बहता नहीं है। फिर है रॉक डैम। रॉक डैम क्या होता है, यहाँ पे ना रॉक्स का एक ऐसे दीवार सी बना देते हैं छोटी सी, ताकि जो मतलब पानी का फ्लो है ना वो मतलब रुक जाए, ऐसे भागे ना पानी। जब पानी ऐसे भागेगा नहीं, थोड़ा उसका स्पीड कम हो जाएगी तो वो गलीज नहीं बनाएगा और सॉइल लॉस नहीं होगा। फिर है टेरेस फार्मिंग। टेरेस फार्मिंग में क्या होता है कि ऐसे टेरेस बना देते हैं स्टीप स्लोप पे, ताकि वहाँ पे क्रॉप्स को उगा सके। अगर यहाँ पे क्रॉप्स नहीं उगाएंगे तो बारिश होगी तो सारा सॉइल नीचे ऐसे डायरेक्ट बह जाएगा, लेकिन ऐसे ये टेरेस बना देते हैं और क्रॉप्स उगा लेते हैं तो यहाँ पे बारिश का पानी एकदम से नीचे नहीं बहेगा। फिर इंटरक्रॉपिंग। इंटरक्रॉपिंग में क्या करते हैं, एक क्रॉप ऐसे उगाते हैं, फिर उसके बराबर में दूसरी क्रॉप, ये क्रॉप वन है, ये क्रॉप टू है, तो दोनों क्रॉप को ऑल्टरनेट रोज में उगाते हैं और डिफरेंट टाइम में उगाते हैं। अभी एक क्रॉप उग रही है, फिर थोड़े टाइम में दूसरी क्रॉप, तो लैंड खाली नहीं रहता है, जिसकी वजह से सॉइल वहीं का वहीं मेंटेन रहता है, बारिश भी हो जाता है सॉइल बहता नहीं है। फिर एक होती है कॉन्टूर प्लोइंग। कॉन्टूर प्लोइंग में क्या करते हैं, प्लोइंग कर देते हैं, मतलब कॉन्टूर जो जैसे ये है, ये यहाँ पे उगाया हुआ है, फिर उसके बाद यहाँ पे प्लोइंग करिए, मतलब जो ब्राउन पार्ट है वो प्लोइंग का पार्ट है, वो कॉन्टूर ताकि कि जो मतलब वो नेचुरल बैरियर बना देते हैं, जैसे कि वाटर अगर स्लोप से नीचे जा रहा है तो वो प्लोइंग में ही रुक जाएगा, मतलब वो एब्जॉर्ब कर लेगी, लेकिन डायरेक्ट बहेगा नहीं। तो इसलिए कॉन्टूर प्लोइंग में यही होता है कि प्लोइंग कर देते हैं कॉन्टूर के पैरेलल में, ताकि एक नेचुरल बैरियर बन जाए, ताकि पानी नीचे ना बहे। फिर होता है शेल्टर बेल्ट। शेल्टर बेल्ट में क्या होता है, बहुत सारे ट्रीज उगा देते हैं। ये मोस्टली ना कोस्टल एरियाज में या फिर ड्राई रीजन्स में होता है। ये इसलिए उगाते हैं ताकि जैसे बहुत तेज़ अगर हवा आए तो यहाँ से सारा सॉइल मतलब उड़ ना जाए, तो सॉइल कवर को प्रोटेक्ट करने के लिए ये एक तरीके से विंड का बैरियर बना देते हैं, विंड बैरियर। तो लाइन से ना ट्रीज लगा देते हैं ताकि सॉइल हमारा मेंटेन रहे, इधर उधर ना भागे। अब तीसरा है वाटर। हमने ऑलरेडी देखा था कि हमारा जो थ्री फोर्थ अर्थ सरफेस है वो पानी से घिरा हुआ है, जिसकी वजह से हम इसको ब्लू प्लैनेट या वाटर प्लैनेट भी बोलते हैं। तो जो हमारी लाइफ है वो almost three point five billion years back आ गई थी, लेकिन आज भी क्या है, ओशियंस मतलब three point five billion year पहले ही हमारा अर्थ का ऐसे प्रॉपर लाइफ भी स्टार्ट हो गई थी, और तब से थ्री फोर्थ एरिया में पानी है और आज भी थ्री फोर्थ एरिया में पानी ही है। और टू थर्ड ओशियंस जो है वो टू टू थर्ड एरिया में ओशियंस अभी भी हैं, जो कि बहुत सारी वैरायटी ऑफ प्लांट और एनिमल लाइफ को सपोर्ट करती है। लेकिन जो ओशन का वाटर होता है वो बहुत सॉल्टी होता है, सलीन होता है, जिसको हम डायरेक्ट नहीं कंज्यूम कर सकते। फ्रेश वाटर बस टू पॉइंट सेवन परसेंट देखने को मिलता है, उसमें से सेवेंटी परसेंट आइस शीट्स में है, जैसे कि ग्लेशियर्स में है या फिर माउंटेन रीजन्स में है। तो फिर हमारे पास कितना बड़ा कि thirty percent fresh water available है, उस थर्टी परसेंट में से भी हमारे पास सिर्फ वन परसेंट ऐसा है जो हमारे फिट है मतलब क्योंकि वो हमारे ग्राउंड वाटर में मिलता है तो फिर वो हमारे लिए फिट है। सिर्फ एक percent out of two point seven percent में से भी सिर्फ एक percent water fit for human use है। तो हमारे पास बहुत कम पानी है, मतलब in fact being a blue planet हमारे पास फ्रेश वाटर बहुत कम है, जिसकी वजह से हमें शॉर्टेज ऑफ वाटर देखने को मिलता है। अभी हमने पहले भी पढ़ा था कि यहाँ पे कभी भी नया पानी ऐड नहीं होता, हमेशा पानी ना कांस्टेंट रहता है, वॉल्यूम सेम रहती है। पहले एक साइकिल चलती है, पहले कांस्टेंट मोशन रहता है, पहले इवेपोरेट होता है वाटर, हवा में जाता है, फिर क्लाउड्स बनता है, फिर फिर से ये देखो मैं बताती हूँ, ये जैसे ओशियन है, ये ओशियन हो गया, यहाँ से इवेपोरेट हो गया, इवेपोरेट हो गया, क्लाउड फॉर्मेशन हो गया, यहाँ पे क्लाउड आ गया, ये चल चल के यहाँ आके उसने प्रेसिपिटेट कर दिया। तो ये एक ऐसे घूमता रहता है, इवेपोरेशन, कंडेंसेशन, प्रेसिपिटेशन के फॉर्म में। इसको हम वाटर साइकिल बोलते हैं, हमने पहले भी पढ़ा था। तो ये ऐसे ही घूमता रहता है, तो यहाँ पे कभी नया पानी ऐड नहीं होता, ये सब पुराना पानी ही है जो घूमता ही रहता है, घूमता ही रहता है। तो अब ह्यूमंस को हम पानी किस लिए चाहिए? ड्रिंकिंग के लिए, वॉशिंग के लिए, प्रोडक्शन के लिए, एग्रीकल्चर के लिए, इलेक्ट्रिसिटी बनाने के लिए, मतलब बहुत सारा पानी चाहिए हमें। अब जैसे फिर से वही रीज़न आ गया कि पॉपुलेशन बढ़ रही है तो फिर डिमांड भी बढ़ रही है फूड की, फूड की और कैश क्रॉप्स की, जिसकी वजह से हम पानी को एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। जब हमें फूड की डिमांड बढ़ेगी तो पानी इरिगेशन के लिए ज़्यादा चाहिएगा, इरिगेशन के लिए भी चाहिएगा हमें पानी, और मतलब जब पॉपुलेशन बढ़ेगी तो उनके नॉर्मल डेली यूज़ के लिए पानी हमें ज़्यादा चाहिएगा। तो इसलिए जो हमारा शॉर्टेज चल रही है फ्रेश वाटर सप्लाई की, और हमें वाटर शॉर्टेज ऐसा नहीं सिर्फ इंडिया में देखने को मिल रही है, ऑल ओवर द वर्ल्ड देखने को मिल रही है, क्योंकि हर जगह पॉपुलेशन बढ़ रही है, हर जगह पानी का एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, नई नई टेक्नोलॉजी बनाने में भी पानी इतना ज़्यादा यूज़ होता है, तो पानी का यूज़ तो धीरे धीरे बढ़ ही रहा है, लेकिन स्कारसिटी भी बढ़ रही है। ऐसा नहीं है सिर्फ इंडिया में बढ़ रही है, अफ्रीका में, वेस्ट एशिया में, साउथ एशिया में, वेस्टर्न यूएसए में, नॉर्थ वेस्ट मैक्सिको में, साउथ अमेरिका के कुछ पार्ट्स में, एंटायर ऑस्ट्रेलिया, सब जगह शॉर्टेज ऑफ फ्रेश वाटर देखने को मिलेगा। वाटर तो बहुत ज़्यादा है, लेकिन जो ओशियन वाटर है वो बहुत ज़्यादा सलीन है, तो उसको अगर हमें क्लीन करना है तो उसमें बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा मनी यूज़ होती है, तो वाटर का जो रेट है ना वो बहुत हाई हो जाता है। जब वाटर का रेट हाई हो जाएगा तो वो मतलब सस्टेनेबल नहीं होगा, इसलिए फ्रेश वाटर को हमें मतलब बचाना चाहिए। और जहाँ पे ड्रॉट्स आते हैं, जिस कंट्रीज़ मतलब जहाँ कंट्रीज ससेप्टेबल है ड्रॉट्स की, वहाँ पे तो बहुत ज़्यादा वाटर स्कारसिटी देखने को मिल रही है। तो जो वाटर वाटर शॉर्टेज है जिस उसकी वजह से हमें मतलब अपने आप को स्टॉप करना पड़ेगा, हमें अपने आप में ही सोचना पड़ेगा कि हम वाटर को कंटेमिनेट ना करें। हम ही वाटर को इतना ज़्यादा कंटेमिनेट करने लगे हैं जिसकी वजह से हमें उसको कंजर्वेशन की ज़रूरत पड़ रही है। हमें क्लीन और एडिक्वेट वाटर सोर्सेज को अब मतलब हमें क्लीन और एडुकेट वाटर सोर्सेज को अब अडॉप्ट करना चाहिए। हमें मतलब पानी को साफ़ रखना चाहिए। हमें पानी के अंदर जैसे हम लोग देखते हैं कि इंडस्ट्रीज़ होती हैं, पानी के अंदर ही अपना वेस्ट वाटर निकाल देती हैं। हमें वो नहीं करना चाहिए, हमें उसको कंजर्व करना चाहिए। वाटर बेशक एक रिन्यूएबल रिसोर्स है, लेकिन उसको हमने ओवर यूज़ कर लिया है, उसको हमने पल्यूट कर दिया है। हमने एग्रीकल्चर में जो हम केमिकल्स वगैरह यूज़ करते हैं, वो भी हमारा जो वाटर में ही जाके मिलता है। तो इसलिए वाटर बहुत ज़्यादा पल्यूट हो जाता है नाइट्रेट से, मेटल से, पेस्टिसाइड से। तो जो ये केमिकल्स होते हैं, ये नॉन बायोडिग्रेडेबल होते हैं और ये हमारी बॉडीज़ तक पहुँचते हैं वाटर के थ्रू। तो वाटर पोल्यूशन बहुत ज़्यादा हो गया है तो हमें उसको कंट्रोल करना चाहिए। फिर हम ओशंस में प्लास्टिक डाल देते हैं, फिशेस को इतनी प्रॉब्लम होने लगती है, हम सारा वेस्ट वाटर क्या हम अपना कूड़ा भी डाल देते हैं। तो सबको मतलब फिशेस क्या और भी जो एनिमल्स रहते हैं वाटर के अंदर, उन सबको प्रॉब्लम होने लगती है। सनलाइट नीचे नहीं जाती है, ऊपर सारा कूड़ा कूड़ा तैरता रहता है, तो नीचे प्लांट्स को भी दिक्कत होने लगती है। अब हमें मतलब वाटर को कंजर्व करना चाहिए, उसके लिए बहुत सारे मेथड है, जैसे rain water harvesting. Rain water harvesting में क्या होता है, रेन वाटर आता है, छत पे गिरता है, उसको स्टोर करके हम नीचे जाके ऐसे टैंक में स्टोर कर लेते हैं। तो हम उसको मतलब इन फ्यूचर भी हम यूज़ कर सकते हैं। एक वो है सिटी अमरेली, गुजरात में है ये छोटा सा। तो यहाँ पे इतनी ज़्यादा वाटर शॉर्टेज है कि ये अपना पानी खरीदते हैं नियर बाय एरियाज से। यहाँ पे इतनी ज़्यादा वाटर शॉर्टेज है, तो धीरे धीरे ऐसा हो जाएगा कि कुछ सिटीज़ में एक्सेस वाटर मिलने लगेगा, मतलब एक्सेस नहीं, नॉर्मल रेंज में जितना मिल रहा है, कुछ सिटीज़ बिल्कुल ड्राई हो जाएँगी। तो हमें बहुत ज़्यादा फॉरेस्ट और वेजिटे वेजिटेशन कवर मतलब बढ़ाना चाहिए, ताकि हम अंडरग्राउंड जो वाटर होता है उसको कंजर्व कर सकें, उसको बढ़ा सकें और उसको मतलब अच्छा कर सकें। और हमें उसके लिए मेथड्स क्या हो गए, rain water harvest हो, रेन वाटर हार्वेस्टिंग हो गया, हमें स्प्रिंकलर्स यूज़ करने चाहिए। ताकि स्प्रिंकल्स में क्या होता है कि पानी ऐसे ज़्यादा जैसे रेन की तरह, अगर हम उसको ऐसे इरिगेट करते हैं डायरेक्ट तो बहुत ज़्यादा पानी का लॉस होता है, बहुत ज़्यादा पानी इवेपोरेट हो जाता है। लेकिन जो स्प्रिंकल स्प्रिंकलर्स होते हैं ये ये सब चीज़ें कम कर देते हैं और हमारा मतलब कम पानी में ज़्यादा अच्छा ग्रोथ और इरिगेशन हो जाता है। हमें ड्रिप इरिगेशन यूज़ करना चाहिए ड्राई रीजन्स में, उसमें ड्रिप बाय ड्रिप पानी जाता है, तो इसलिए हम उसको मतलब पानी को बचा सकते हैं अगर हम ये वाले मेथड्स यूज़ करें। नेक्स्ट है natural vegetation and wild life. अब natural vegetation तो वही हो गई कि जो वेजिटेशन खुद हो जाती है, ये हमने बहुत बार पढ़ लिया। वाइल्ड लाइफ हो गया हमारा फ्लोरा एंड फौना, मतलब बेसिकली तो फौना ही होता है, लेकिन हम फ्लोरा एंड फौना इंक्लूड कर लेते हैं। तो natural vegetation और वाइल्ड लाइफ भी ऐसा नहीं है कि आ, हर जगह आपको देखने को मिलेगी, आपको सिर्फ वहीं मिलेंगी जैसे फॉरेस्ट में मोस्टली, या माउंटेन्स में। अब ऐसा थोड़ी है कि आप नॉर्मल प्लेन्स एरिया में रह रहे हैं तो वहाँ पर आपको natural vegetation और वाइल्ड लाइफ देखने को मिलेगी। वाइल्ड लाइफ तो बहुत ही कम देखने को मिलेगी, natural vegetation तो फिर भी मिल जाएगी। तो फिर जो natural vegetation और वाइल्ड लाइफ है वो आपस में इंटर रिलेटेड और इंटरडिपेंडेंट होती हैं, दोनों एक दूसरे के बिना ऐसे सर्वाइव नहीं कर सकती। और ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि हमें इनसे टिम्बर मिलता है, एनिमल्स को शेल्टर मिलता है, ऑक्सीजन मिलती है जो हम ब्रीथ करते हैं, और साथ ही साथ ये हमारा soil भी बचाते हैं। अगर ये नहीं होंगे तो हमारा soil बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट होगा। हम अगर ये हमारी soil को बचाएंगे तो हम क्रॉप्स उगा सकते हैं, हम शेल्टर बेल्ट्स, ये शेल्टर बेल्ट्स की तरह भी एक्ट करते हैं। साथ ही साथ हम अंडरग्राउंड water भी स्टोर कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे natural vegetation होएगी तो वहाँ पे ज़्यादा अंडरग्राउंड water रिचार्ज होएगा। ये हमें फ्रूट्स देते हैं, नट्स देते हैं, ऑयल देते हैं, मेडिसिनल प्लांट्स देते हैं, और साथ ही साथ जो मेन है पेपर देते हैं। आप जो पेपर बनाते हो वो ट्री के जो वुड होती है उसके पल्प से बनाते हो, तो वो अगर आपकी natural vegetation नहीं होगी तो आप पेपर भी नहीं बना पाओगे। तभी तो आजकल बात चल रही है पेपरलेस इकोनॉमी की। इसमें अगर पेपरलेस बनाएंगे तो फिर हमारा वुड कम यूज़ होगा, वुड कम यूज़ होएगा तो फिर हमारी जो ट्रीज़ हैं वो ज़्यादा बच जाएंगे, उनको हम बचा सकते हैं अगर हम पेपर कम यूज़ करें। तो ये भी एक हमारा कंट्रीब्यूशन हो सकता है कि हमें पेपर कम यूज़ करना चाहिए ताकि हम वुड वुड को बचा सकें। अब वाइल्ड लाइफ में क्या हो गए, एनिमल्स हो गए, बर्ड्स हो गए, इंसेक्ट हो गए, एक्वेटिक लाइफ फॉर्म्स हो गई। अब ये सब क्या करते हैं, हमें मिल्क देते हैं, मीट देते हैं, वूल देते हैं, हनी देते हैं। बीज जो होती हैं वो हमें हनी देते हैं। इंसेक्ट जो होते हैं वो पॉलिनेशन कराते हैं फ्लावर्स की, मतलब जो हमारे एक जैसे ये हमारा फ्लावर है तो किसी किसी फ्लावर में सीड्स होती है उनकी, वो यहीं पे देखने, तो जैसे अगर एक एक इंसेक्ट यहाँ बैठा और थोड़ी देर उसके उससे चिपक जाती हैं सीड्स और वो यहाँ पे गया तो वो यहाँ पे जाके बैठेगा तो वो सीड्स वहाँ पे गिरा देता है, तो इससे ये पॉलिनेट हो जाते हैं। एक प्लांट की ब्रीड दूसरे प्लांट से, मतलब ब्रीड भी चेंज हो जाती है और पॉलिनेट भी हो जाता है, तो इससे प्रॉस्पेरिटी आती है, प्लांट्स ज़्यादा ग्रो होते हैं। और साथ ही साथ जो हमारी ना वाइल्ड लाइफ है उसमें एक आपको सुन मिलेगा वल्चर, इसको बोलते हैं डिकम्पोजर। ये मतलब डेड बीइंग्स को खा लेती हैं, चाहे वो एनिमल्स हो चाहे ह्यूमंस हो। तो जो वल्चर्स होते हैं वो डिकम्पोजर का एक्ट करते हैं, ये हमारे मतलब इकोसिस्टम को मेंटेन करते हैं, क्योंकि अगर ये नहीं खाएंगी, ये डेड बॉडीज़ को नहीं खाएंगी तो डेड बॉडीज़ की अमाउंट बढ़ जाएगी। तो वल्चर में क्या हो रहा है, लेकिन आजकल हम डिक्लोफेनेक एक वो होता है पेन किलर की तरह, पेन किलर की तरह यूज़ करते हैं हम लोग, इन एनिमल लाइव स्टॉक में यूज़ होता है ये।
तो ये इसकी मात्रा इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि जब वल्चर्स इन डिक्लोफेनेक ट्रीटेड एनिमल्स को खाती हैं या फिर अगर ह्यूमंस भी पेन किलर कंज्यूम करते हैं तो वल्चर उनको खा के खुद ही मर जाती हैं। तो हमें बात चल रही है कि हमें डिक्लोफेनेक को बैन करना चाहिए, कंप्लीट बैन करना चाहिए। दो बैन तो अभी भी है लेकिन इलीगली लोग यूज़ कर रहे हैं, तो हमें कंप्लीट बैन की बात चल रही है कि मतलब अगर वो कंप्लीट बैन हो जाएगा तो वल्चर्स को हम सेव कर सकते हैं। तो जो हमारे एनिमल्स हैं वो भी बहुत बड़ा हमारा मतलब इंटीग्रल बैलेंस बनाने में हेल्प करते हैं इकोसिस्टम में। अब जो वेजिटेशन की ग्रोथ है वो टेम्परेचर और मॉइस्चर पे डिपेंड करती है। तो हमें, हमने पहले भी पढ़ा था वेजिटेशन को हम फॉरेस्ट के उसमें डिवाइड कर सकते हैं, ग्रासलैंड, स्क्रब्स और टुंड्रा। टुंड्रा जो मिलते हैं वो आपको पोलर एरियाज में मिलते हैं, ठंडी वाली जगह पे। तो जो फॉरेस्ट है वहाँ पे आपको अबंडेंट वाटर सप्लाई देखने को मिलती है। यहाँ पे मॉइस्चर जब डिक्रीज़ होता है तो साइज़ ऑफ द ट्रीज़ और डेंसिटी भी डिक्रीज़ हो जाती है। ट्रॉपिकल में एवरग्रीन देखने को मिलते हैं, जैसे कि हमने पहले भी पढ़ा था। फिर डेसिडुअस, तो मतलब वो, वो सब कुछ आपका ना मॉइस्चर पे डिपेंड करता है। अच्छी रेनफॉल तो अच्छे ट्रीज़, एवरग्रीन ट्रीज़, कम रेनफॉल तो कम कम हाइट के ट्रीज़। तो ये सब हमने पहले पढ़ा हुआ है। शॉर्ट ट्रीज़ हो जाते हैं, जैसे जैसे कम डेजर्ट एरियाज़ में आप जाओगे ग्रासेस देखने को मिलेंगी, थॉर्नी श्रब्स देखने को मिलेंगे जहाँ पे बहुत कम रेनफॉल होती है। यहाँ पे लेकिन डीप रूट्स देखने को मिलती हैं ताकि मतलब लॉस ऑफ मॉइस्चर ना हो। टुंड्रा वेजिटेशन में आपको मॉसेज और लाइकन्स देखने को मिलते हैं। तो ये सब आपका हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है। लेकिन जो ऑल ओवर द वर्ल्ड है वो वहाँ पे फॉरेस्ट कवर बहुत ज़्यादा कम होता जा रहा है, लोग उसको काटते जा रहे हैं क्योंकि पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है, अपने पर्सनल यूज़ के लिए काटते जा रहे हैं, वहाँ पे वहाँ पे एग्रीकल्चर करते जा रहे हैं या फिर कुछ कुछ अपनी टूरिज़्म के हिसाब से कुछ ना कुछ बनाते जा रहे हैं। तो इस ये सब किस लिए बन रहा है? क्योंकि हमारी पॉपुलेशन बढ़ रही है। आजकल लोगों को लिए मनी की बहुत ज़्यादा वैल्यू हो गई है, अपने एनवायरनमेंट की वैल्यू नहीं है। तो इसलिए हमें ज़रूरत पड़ गई है कि हमें कंजर्व करना चाहिए। ऐसे प्लांट्स एनिमल को शेल्टर देते हैं, अगर एनिमल्स को नहीं देंगे शेल्टर फॉरेस्ट तो एनिमल्स ह्यूमन वाले एरिया में आएंगे तो इंक्रोचमेंट होएगी, फिर मैन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट होएगी। तो ये सब हमें समझना चाहिए। क्लाइमेट चेंज की वजह से तो ऑलरेडी इतना ज़्यादा इम्पैक्ट हो रहे हैं प्लांट्स और एनिमल्स, तो हमें खुद की मतलब खुद से तो कुछ एफर्ट्स करना चाहिए कि हम उन्हें बचा सके। बहुत सारी स्पीशीज़ वल्नरेबल हो गई हैं, एंडेंजर्ड हो गई हैं, कुछ कुछ तो एक्सटिंक्ट हो गई हैं, डिफॉरेस्टेशन हो गया है, बहुत ज़्यादा सुनामी आने लगी हैं, लैंडस्लाइड्स होने लगी हैं। तो बहुत ज़्यादा मतलब क्या होता है कि टाइगर्स को उनकी स्किन के लिए पोच करा जाता है, उनकी जो स्किन होती है लेदर वगैरह के लिए पोच किया जाता है टाइगर्स को। राइनोज को उनके आ, मतलब ऐसे वन हॉर्न जो होता है इनका, उनको हॉर्न के लिए पोच किया जाता है क्योंकि उससे मटीरियल बनाते हैं ये लोग, लेदर से पर्स बनाने लगते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा पोचिंग वगैरह हो गई है उनकी स्किन के लिए, उनकी टीथ के लिए, उनके हॉर्न के लिए, नेल्स के लिए, फेदर के लिए।
तो हमें ये सब रोकना चाहिए। हमें मतलब अवेयरनेस फैलानी चाहिए, नेशनल पार्क्स बनाने चाहिए, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बनानी चाहिए, हमें बायोस्फीयर रिजर्व्स बनाने चाहिए और से और ज़्यादा ज़्यादा, ताकि हम उनको कंजर्व कर सकें। हमें क्रीक्स का, लेक्स का, वेटलैंड्स का, इन सबको कंजर्व करने की ज़रूरत है। क्रीक्स ना क्या होता है कि ये ये जो है ये क्रीक है, इसमें क्या होता है कि छोटा सा नैरो वाटर जा रहा होता है, तो इसको हम क्रीक बोलते हैं। वेटलैंड्स क्या होता है, जहाँ पे मतलब अच्छा खासा वेट एरिया होता है, उसको वेटलैंड बोलते हैं। मतलब वहाँ पे मतलब दलदल काइंड ऑफ एरिया को हम वेटलैंड बोलते हैं कि वहाँ पे आपको नॉर्मल रेंज से ज़्यादा पानी देखने को मिलेगा। मतलब नॉर्मल रेंज में क्या होता है कि ड्राई सीजन भी होता है, लेकिन वेटलैंड्स में ऐसा नहीं होता, वहाँ पानी भरा हुआ मिलता है। तो हमें ये सब बैलेंस करना चाहिए, हमें ह्यूमन एक्टिविटीज़ को भी बैलेंस करना चाहिए और साथ ही साथ ये सोचना चाहिए हमें प्लांट्स को भी और एनिमल्स को भी, दोनों को कंजर्व करना है, क्योंकि दोनों ही हमारे लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होते हैं। सेवरल बर्ड्स और एनिमल्स दोनों ही हमारे एक्सटिंक्ट होते जा रहे हैं क्योंकि हम उनको मार रहे हैं। हमें बहुत ज़्यादा सोशल अवेयरनेस फैलानी चाहिए, वन महोत्सव करने चाहिए रीजनल लेवल पे भी और कम्युनिटी लेवल पे भी। स्कूल चिल्ड्रन को सिखाना चाहिए कि हमारा नेचर हमारे लिए कितना इम्पोर्टेंट है, उनको कैंप्स में लेके जाना चाहिए जहाँ पे उन्हें बहुत सारी स्पीशीज़ के बारे में बताना चाहिए कि ये वाली स्पीशीज़ का क्या यूज़ है, या ये क्या हेल्प करती है हमारे इन्वायरमेंट को सेव करने के लिए। जब हम लोग ये नहीं सोचेंगे ना कि मतलब ये हमारा ही पार्ट है, तब तक हम कुछ नहीं कर पाएंगे। हमें ये सोचना चाहिए कि जो प्लांट्स हैं, मतलब वन हेल्थ का कॉन्सेप्ट लाना चाहिए, one health whether of human, weather of animals और वेदर ऑफ प्लांट्स। जब तक ये ये वाला कॉन्सेप्ट नहीं होगा ना इम्प्लीमेंट, तब तक कुछ नहीं हो सकता। लोगों को ये सोचना चाहिए कि जैसे इंसानों को हर्ट होता है वैसे एनिमल्स को भी होता है, वैसे प्लांट्स को भी होता है। आजकल इतने ज़्यादा लोग नॉनवेज खाने लगे हैं, प्ला एनिमल्स को मार मार के। उनको सोचना चाहिए कि उनको भी हर्ट होता है जैसे हम इंसानों को हर्ट होता है। तो बहुत सारी कंट्रीज़ ने लॉज पास करे हुए हैं कि इन सबको मतलब बर्ड्स को और एनिमल्स को ट्रेड ना किया जाए, मारा ना जाए। इंडिया में भी बहुत सारी जैसे लायन को मारने में या फिर ग्रेट इंडियन बस्टर्ड को या टाइगर को मारने में इलीगल बोला जाता है, अरेस्ट हो जाते हैं लोग। एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है जिसको बोलते हैं हम साइट्स कंजर्वेशन ऑफ, मतलब कंजर्वेशन ऑफ एनिमल्स और उसी के लिए ही है, वाइल्ड लाइफ के लिए ही है। ये साइट्स एक इंटरनेशनल एग्रीमेंट है, इंटरनेशनल एग्रीमेंट। तो इसमें यही है, ऑल ओवर द सारी वर्ल्ड की कंट्रीज़ ने बोला हुआ है कि हम लोग इसको मतलब एनिमल्स को और वेजिटेशन को प्रिजर्व करेंगे, मारेंगे नहीं। तो इन सब चीज़ों के लिए ये साइट्स को डेवलप किया हुआ है। तो यहाँ पे सारे वर्ल्ड की कंट्रीज़ आपस में मिलती हैं ताकि इस टॉपिक पे बात कर सके। कंजर्वेशन ऑफ प्लांट्स और एनिमल्स को एक एथिकल ड्यूटी माना जाता है इंडिया में। हमारे फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी इंक्लूडेड है कि हमें एनिमल्स और प्लांट्स को कंजर्व करना चाहिए। अब आज के क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं। Which one of the following is not a factor of soil formation? Time, texture, Organic matter. Which one of the following method is most appropriate to check soil erosion on steep slope? Shelter belts, mulching, terrace cultivation. Which one of the following is not in favor of the conservation of the nature? Switch off the valve when not in use, close the tap immediately after using, dispose polypacks after shopping. Next match the following है, ये आप देख लेना, इधर चार ऑप्शन में है और इधर पांच है। लास्ट वीडियो के आंसर्स देख लेते हैं। Which one of the following does not make substance a resource? Quantity. Complete the statement. Non-renewable resources are those which have limited stock. Which of the following is a human made resource? Medicines to treat cancer, क्योंकि बाकी तो नेचुरल है। Thank you for watching my video. अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें। आज के आंसर्स कमेंट बॉक्स में बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो नहीं पसंद आती है तो मुझे कमेंट बॉक्स में रीज़न बताएं कि आपको क्या समझ नहीं आ रहा है, तो मैं आपको समझा दूंगी और इम्प्रूव करने का ट्राई करूँगी। Thank.